Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. बात करेंगे दोस्तों सातवें फेज़ की एक बहुत बड़ी भर्ती की जो लगभग तीन लाख पदों पर होने जा रहा है। प्रोफेसर चंद्रशेखर जी ने ट्वीट किया है, जो शिक्षा मंत्री हैं बिहार के, और बिहार में सातवें चरण की भर्ती का इंतज़ार हो रहा है। आजकल आजकल लगा हुआ है, किसी भी दिन नियमावली जारी हो सकती है इस शिक्षक भर्ती की। ट्वीट किया है यहाँ पर शिक्षा मंत्री जी ने कि शिक्षक नियोजन नियमावली पर मैंने हस्ताक्षर कर दिया है, अब ये कैबिनेट में जाएगा। जैसे ही कैबिनेट से पास हो जाता है दोस्तों ये नई नियमावली, उसके बाद विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। 2023 में शिक्षा विभाग में तीन लाख से अधिक नौकरी मिलेगी, जिसमें one to five, six to eight, nine, tenth, eleven, twelve सभी शिक्षकों के पद होने वाले हैं। आगे इन्होंने बताया कि महागठबंधन सरकार ने 10 लाख नौकरी का जो वादा किया था उस पर वो कायम हैं और पूरा करके दिखाएंगे। तो एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है बिहार से। बात करेंगे इस भर्ती पर थोड़ा सा और डिटेल में, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक ज़रूरी सूचना। तो दोस्तों, अगर आप किसी भी टीचिंग EXAM का प्रिपरेशन कर रहे हैं, जैसे UP TET, super TET, C TET, KVS या डी ट्रिपल एस बी, तो टीचिंग वाला लेकर आया है आपके लिए टीचिंग का महापैक बेस्ट एजुकेटर के साथ, और वो भी बेस्ट प्राइस में। चौबीस सौ निन्यानवे में पी डब्ल्यू ऐप पर आपको मिल जाएगा टीचिंग महापैक एक साल के सब्सक्रिप्शन के साथ। यहाँ पर आपको एक हज़ार से ज़्यादा लाइव क्लासेस, एक हज़ार से ज़्यादा मॉक टेस्ट, 1000 प्लस डीपीपी और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अवेलेबल हो जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों गुड न्यूज़ ये भी है कि अगर आप हमारा कोड यूज करते हैं SCQ150 तो आपको सीधे सीधे एक सौ पचास रुपये का डिस्काउंट मिलेगा टीचिंग महापैक पर, और आपको ये कोर्स मिल जाएगा तेईस सौ उनचास रुपये में। तो जुड़ जाइए आज ही टीचिंग वल्ला के साथ। पी डब्ल्यू की ऐप डाउनलोड करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है। तो दोस्तों बिहार में छठे चरण की भर्ती पूरी हो गई, वो भी काफ़ी बड़ी भर्ती थी, लेकिन उससे भी बड़ी भर्ती सातवें चरण में होगी। One to five, six to eight, nine, tenth, eleven, twelve सभी स्तर के शिक्षकों की भर्ती बिहार में होने जा रही है। सी टेट बिहार में वैलिड है, यानी कि प्राइमरी और अपर प्राइमरी के लिए सी टेट पास छात्र आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर कोई भी EXAM नहीं होता है, आपकी एकेडमिक रिकॉर्ड और टेट के मार्क्स के आधार पर मेरिट बनती है और उसी के आधार पर चयन होता है। अब इस बार की नियमावली में देखना होगा क्या कोई बदलाव हो रहा है, किस तरीके से मेरिट बनेगी, किस तरीके से मेधा सूची बनेगी, ये नियमावली जारी होने के बाद क्लियर होगा। एक सवाल बहुत सारे छात्र पूछ रहे हैं कि अदर स्टेट वाले बिहार में आवेदन कर सकते हैं या नहीं, तो छठे चरण में बिहार में अदर स्टेट वाले छात्र एलिजिबल थे, जो सीटेट पास करके गए थे वन टू फाइव में भी नियुक्त हुए, सिक्स टू एट में भी नियुक्त हुए। इस बार भी बिहार टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट की परीक्षा नहीं कराई गई है। बिहार सरकार ने कहा कि जब सीटेट हर साल हो ही रहा है तो हम सीटेट के आधार पर ही भर्ती कर लेंगे। अब देखना होगा कि अदर स्टेट के सीटेट पास छात्रों को इस बार मौका मिलता है या नहीं, क्योंकि बिहार के छात्र ये मांग कर रहे हैं कि अदर स्टेट वालों को रोका जाए। नियमावली जारी होने के बाद ही चीज़ें स्पष्ट हो पाएंगी। छठे चरण में तो अदर स्टेट के छात्र काम कर रहे हैं, सैलरी ले रहे हैं, तो उम्मीदें हैं कि सातवें चरण में भी इन्हें मौका मिल सकता है। बाकी विज्ञापन जैसे जारी होगा, कैबिनेट से नियमावली जैसे ही पास होगी तो अपडेट आपको कर दिया जाएगा। आप हमारे साथ बने रहें। बिहार सरकार शिक्षा के क्षेत्र में, रोजगार के क्षेत्र में काफ़ी अच्छा काम कर रही है और इससे सीख लेने की ज़रूरत है उत्तर प्रदेश के सरकार को, क्योंकि यहाँ पर प्राथमिक शिक्षक भर्ती की मांग पिछले चार पाँच सालों से हो रही है, भर्ती आ नहीं रही है। TGT PGT की परीक्षा फंसी हुई है, असिस्टेंट प्रोफेसर की परीक्षा फंसी हुई है, LT Grade का विज्ञापन काफ़ी लंबे समय से लटका हुआ है। नए आयोग पर भी स्थिति स्पष्ट नहीं हो रही है। इतना तो तय है कि उत्तर प्रदेश में नए शिक्षक भर्ती के लिए अभी और इंतज़ार करना पड़ेगा। ये अपडेट होगी UP से तो आपको सूचना ज़रूर दिया जाएगा। फिलहाल गुड न्यूज़ आ रही है बिहार से। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको सभी ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.